21 मार्स से 27 मार्स तक के लिए राजभवन उद्यान को आम लोगों के लिए खोल दिया गया है सोंबार से उद्यान में जाने के अनमती मिलने के बाद हजारों के संख्या में लोग उद्यान में घूमने पहुच रहे हैं ज्यादा लोग उद्यान में घूम कर इंजॉय कर रहे हैं सिर्फ राज़ानी राची ही नहीं बल्कि आसपास के राज्यों के लोग भी उद्यान में घूमने पहुच रहे हैं उद्यान में घूमने आये लोगों ने कहा कि राजबबन के उद्यान की चर्चा सिर्फ जार्खन में नहीं बलकि अन्य राजियों में भी है इसलिए लोग खास करके राजबबन का उद्यान गुमने के लिए राजबबन में पहुचे हुए हैं सिर्फ बच्चे ही नहीं बलकि हर उम्र के लोग उद्यान में गुमने पहुच रहे हैं लोगों ने कहा कि 6 दिनों के लिए कुला या फिर उद्यान हम लोगों के मनोरंजन का बढ़ा के अंदर बन रहा है हम लोग यहां पटना से आये हैं यहां के फूलों के जो बागान है एक्जिवीशन लगता है गुलाबों का इसके बारे में हम लोग ने बहुत कुछ सुना था तो इसलिए जब यहां पर आया है जब यह मौका मिला है तो इस मौकों मौके का फायदा उठाना चाहिए तो हम पुरे परिवार के साथ हम लोग यहां पर आये हैं इस एक्जिभीशन का लिट उठाने के लिए अच्छा लग रहा है बच्चों के साथ आए हैं परिवार के साथ आए हूंगे दो साल बार मिला है आया है यहां कर्थन का केंदर कित्री माप्टोपस तो खुब सूर्ति का अच्छा है अच्छा लग रहा है डिए दो फूहरा दिखाये जूला व्लाड है को अच्छा लगा गुलाब का परदस्नी है बहुत सुंदर सुंदर है राजभवन है गुमने आये हैं हम लोग क्या बच्चों को जनकारी मिलता है यह बहुत अच्छा लग रहा कि दो साल बाद खुला है और मेरे क्याल से और थोड़ा कुछ दिन के लिए खुलना चाहिए था यहां पर